हेलो बच्चों, आज का टॉपिक है Photo Electric Effect के बारे में। सो हेडिंग है सामने आपके, dual nature of radiation of matter. So basically dual dual nature का क्या मतलब है? We study this thing, dual nature. Dual nature का मतलब है हमारे पास एक सोर्स है और सोर्स में से लाइट निकलती है। तो अब तक हमने प्रीवियस थ्योरी में स्टडी करा कि लाइट जो निकलती है वो कुछ आ, ऐसे है, वेव फॉर्म में जा रही है। ये वेव फॉर्म में जाने का मतलब इसकी अपनी एक फ्रीक्वेंसी होगी, इसकी अपनी एक वेवलेंथ होगी। This is this thing is called wavelength. ये वेवलेंथ होगी, इसकी अपनी एक इंटेंसिटी होगी, इंटेंसिटी आई। इंटेंसिटी का मतलब होता है energy, energy per unit time and per unit area. मतलब पर यूनिट टाइम में पर यूनिट एरिया में कितनी एनर्जी जा रही है उसको हम इंटेंसिटी बोलते हैं। तो सोर्स के पास इंटेंसिटी भी होगी, वेव के पास वेवलेंथ होगी और फ्रीक्वेंसी होगी। ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं इस, इस चीज को बोलते हैं wave nature. This is wave nature of light. तो अगर हम लाइट की बात कर रहे हैं तो ये एक वेव नेचर हो गया। अभी नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ने वाले हैं कि जब किसी सोर्स में से लाइट निकलती है तो बेसिकली वेव नहीं निकल रही है, कुछ पार्टिकल्स निकल रहे हैं। इसमें से कुछ पार्टिकल्स निकलते हैं और उन पार्टिकल्स को हम क्वांटा या फोटॉन नाम देते हैं। क्वांटा या फोटॉन नाम देते हैं। ये बेसिकली एनर्जी पैकेट्स हैं। एनर्जी पैकेट्स मतलब आप ऐसे मान के चलो कि ये छोटे-छोटे पैकेट से बने हुए हैं ऐसे, और इनमें एनर्जी है। पैकेट में, packet is full of energy, मतलब it has no matter, इसमें कोई मास नहीं है, बस ये प्योर फॉर्म ऑफ एनर्जी है। और जो ये पार्टिकल आगे को जा रहे हैं वो सीधे नहीं जा रहे हैं, they are vibrating, vibrating then going, vibrating then going, ऐसे करके जा रहे हैं। इन चीजों को हम फोटोन के नाम से जानते हैं। लेकिन जब हम इस वाली थ्योरी की बात करते हैं तो हम वेव नेचर की बात नहीं करते। तो जब वेव ऐसे जा रही होती है तो फोटोन की थ्योरी के हिसाब से हम क्या मान के चलते हैं कि आप इमेजिन करो कि ये सोर्स है, इसमें से वेव नेचर के हिसाब से ऐसे कुछ होता है, एनर्जी ऐसे प्रोपिगेट होती है। और पार्टिकल थ्योरी के हिसाब से एक फोटोन यहां पे होगा, इधर होगा, तो उसी टाइम पे एक फोटोन यहां पे होगा, एक फोटोन यहां पे होगा, एक फोटोन यहां पे होगा, ऐसे कुछ होंगे। हम ऐसे मान सकते हैं कि जिसको वेव नेचर में वेव ट्रेन बोलते थे उसको हम फोटॉन्स का अरेंजमेंट बोल सकते हैं। फोटॉन्स ऐसे होंगे और ये आगे को प्रोपेगेशन हो रहा होगा। तो क्या ये फोटोन इस रास्ते से ऐसे जाते हैं? तो आंसर आता है बिल्कुल नहीं, नो, ऐसे नहीं जाते हैं। Individual photon is vibrating on about its mean position, मतलब जैसे हम बात कर रहे हो इस वाले फोटोन की, तो ये क्या कर रहा है, ये वाइब्रेट कर रहा है ऐसे ऐसे, ये वाइब्रेट कर रहा है अप डाउन, ये वाइब्रेट कर रहा है अप डाउन, ये वाइब्रेट कर रहा है अप डाउन। लेकिन उस वाइब्रेशन के प्रोसेस में वो अपने नेबरिंग जोन में या नेबरिंग उसमें एनर्जी को प्रोपेगेट, एनर्जी को ट्रांसफर करते हैं। ये वाइब्रेशन ऐसे कैसे हम लोगों ने कंसीडर कर लिया, क्योंकि हम जानते हैं ट्रांसवर्स इन नेचर है। लाइट जब जाती है तो ट्रांसवर्स इन नेचर है। ट्रांसवर्स का मतलब हुआ they are vibrating like this, ऐसे ऐसे वाइब्रेट कर रहे हैं, और एनर्जी का प्रोपेगेशन कैसे हो रहा है, इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में हो रहा है। तो अगर वाइब्रेशन ऊपर नीचे है और आगे को प्रोपेगेशन है, तो आप अंडरस्टैंड करो कि मेरे पास पेन है, मैं इसको ऐसे आगे ऐसे कर रहा हूँ, अप डाउन, ये वाइब्रेशन है। अगर मैंने राइट साइड में भी करना हो तो मैं ऐसे करूंगा, up down and right, up down and right, up down and right. So what is happening, motion कुछ ऐसे होता जा रहा है। They are going, they are, they are doing up down, मतलब वाइब्रेशन भी हो रहा है, साथ साथ में प्रोपेगेशन कहाँ पे हो रहा है, राइट डायरेक्शन में हो रहा है। तो अगर इस वाले, इस वाले सिचुएशन को up down and right, up down and right situation को अगर तुम देखोगे तो तुम क्या पाओगे कि ये फोटोन अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग पोजीशन में सिचुएटेड होंगे और एनर्जी एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जा रही होगी। सो वेव नेचर में हम सिंपल वेव बोलते हैं और पार्टिकल नेचर में या फोटोन नेचर में हम फोटॉन्स के अरेंजमेंट की बात कर रहे होते हैं। तो हम थोड़ा सा फोटोन के बारे में स्टडी करें। अम, फोटोन की थ्योरी के हिसाब से, अ, प्लैंक वाज वन जिन्होंने सबसे पहले फोटोन के बारे में बताया। तो उन्होंने कहा कि जब भी किसी सोर्स में से लाइट आती है तो वो प्योर फॉर्म ऑफ एनर्जी होता है। This is pure form of energy, और ये एनर्जी वाइब्रेट कर रही होती है विद सम फ्रीक्वेंसी। न्यू क्या चीज है, इसकी फ्रीक्वेंसी है। जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी इसकी एनर्जी उतनी ज्यादा होगी। और जब, अ, एनर्जी को कैलकुलेट करा प्लैंक ने तो बताया उन्होंने कि E directly proportional to nu है। जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी उतनी ज्यादा एनर्जी होगी। जब हम प्रोपोर्शनैलिटी हटा, हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है जिसको हम बोलते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट। क्योंकि प्लैंक ने समझाया था सबसे पहले, तो हम लोग इसको नाम देते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट, एंड ये आ जाती है एनर्जी। और अगर हम फ्रीक्वेंसी को कन्वर्ट करें, फ्रीक्वेंसी को कन्वर्ट करें तो हम जानते हैं फ्रीक्वेंसी होती है C by lambda. This we know, क्योंकि light, speed of light C से चल रही है तो सी बाय लेमडा होगा, तो ई की वैल्यू आ जाएगी एच सी बाय लेमडा। हम ऐसे भी लिख सकते हैं। दोनों में फर्क क्या है, ये वाला फॉर्मूला लिखा गया फ्रीक्वेंसी के साथ में और ये वाला फॉर्मूला किसके साथ लिखा गया, वेवलेंथ के साथ में। परफेक्ट है। एच की वैल्यू हमें मालूम है ऑलरेडी, एच की वैल्यू होती है six point six into ten to power minus thirty four and thirty four unit क्या आएगी, यहां से दिख रहा है हमें ये जूल है और ये फ्रीक्वेंसी का मतलब पर सेकंड है, इधर जाएगा तो सेकंड हो जाएगा, so it will become joule second. This is the value of Planck's constant. इसका मतलब जब भी किसी सोर्स से, we have a source, source से जब एनर्जी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रही होती है तो इसमें से फोटोन निकलते हैं, एक नहीं निकलता, एक के बाद एक के बाद एक निकलते हैं, जिस हिसाब से वेव, वेव ट्रेन जा रही होती है वैसे कंटिन्यूएशन में फोटोन निकलते हैं। फोटोन भाग रहे होते हैं स्पीड ऑफ लाइट सी से। जब भी किसी एटम के ऊपर, सपोज करो हमारे पास ये एटम है और ये न्यूक्लियस है, ये ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं, यहां पे भी इलेक्ट्रॉन है, यहां पे भी इलेक्ट्रॉन है। अगर कोई एक फोटोन या लेट से इस वाले सोर्स में से लाइट आ रही हो ऐसे, तो अभी मैंने आपको समझाया था एक फोटोन यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, अलग-अलग पोजीशन में फोटॉन्स होंगे। मान लो ये वाला फोटोन किसी एक पर्टिकुलर इलेक्ट्रॉन के साथ टकराया, कोलाइड करा। जिस मोमेंट पे कोई एक फोटोन एक इलेक्ट्रॉन के साथ टकराता है, ठीक उसी मोमेंट पे फोटोन की पूरी की पूरी एनर्जी उसी इलेक्ट्रॉन पे चली जाती है। मतलब हम ऐसे बोल सकते हैं कि as photon falls, as photon falls comma energy absorbs in electron. मतलब without delaying even a microsecond time, जि-, जिस टाइम पे, जिस टाइम पे ये वाला फोटोन इस इलेक्ट्रॉन पे फॉल करेगा, ठीक उसी टाइम पे इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी आ जाएगी और वो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेगा। जैसे इस फोटोन के पास, इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी आएगी, वो यहाँ नहीं रहेगा। हम लोग पहले से समझते हैं कि ये एक इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट में घूम रहा है, अगर इसको एनर्जी देंगे तो वो अपने इस ऑर्बिट को छोड़ के हायर एनर्जी लेवल पे चले जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके ऊपर जाएगा। इससे पहले कि see we have so many photons ना, मतलब आप ऐसे मान सकते हो कि हमारे पास एक फोटोन यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे होगा, एक यहाँ पे होगा, बहुत सारे फोटोन एक के बाद एक होंगे। तो हमारे इस वाले इलेक्ट्रॉन को सबसे पहले वाला फोटोन टच करेगा और टच करके इससे पहले कि दूसरा वाला फोटोन यहाँ पे आए, ये वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके अपनी पोजीशन को छोड़ के यहाँ चले जाता है। जैसे जाएगा तो अब हमारा जो सेकंड फोटोन है जो यहाँ पे था, वो सेकंड फोटोन आगे आएगा। इसका मतलब हुआ कि एक ही टाइम में एक इलेक्ट्रॉन में दो फोटोन कोलाइड नहीं कर सकते। सो फोटोन की थ्योरी बोलती है कि whenever photons are colliding with electron, one elect-, one photon is coming in contact with electron, इससे पहले कि दूसरा फोटोन उस इलेक्ट्रॉन पे गिरे, वो इलेक्ट्रॉन अपनी जगह को छोड़ जाता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि at a time, at a time only one photon, only one photon absorbs in electron. मतलब किसी एक इलेक्ट्रॉन में एट अ टाइम एक फोटोन एब्जॉर्ब हो सकता है, इससे ज्यादा एब्जॉर्ब नहीं हो सकता। उससे पहले कि दूसरा एब्जॉर्ब होगा वो वहाँ से निकल के आगे चला जाता है। This was, this is, this is something basic points regarding the photon. अब हम देखते हैं फोटो इलेक्ट्रिक, uh, uh, एक्सपेरिमेंट देखते हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का कि कैसे होता है। So we have this experiment of photo electric effect. Uh, हमारे पास, हमारे पास ये एक ग्लास की ट्यूब है, this tube, अ, यहाँ तक, मतलब ये ग्लास की ट्यूब है, ये पूरा ग्लास का चैनल बना हुआ है, उसके ऊपर हमने क्वार्ट्ज की प्लेट रख दी।
यहाँ पे सोर्स है जिसमें से लाइट निकल रहा है, इसको हम लोग, ये जो प्लेट रखी है इसको हमने विंडो बोला हुआ है, इसमें से क्योंकि लाइट जाएगी। हमारे पास कैथोड और एनोड दो प्लेट्स हैं, दिस एंड दिस, राइट। हम जनरली ट्राई करते हैं, जब हम फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को समझने की ट्राई करते हैं, जो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे समझा रहा था उस चीज़ों को हम एक्सपेरिमेंट से समझने की ट्राई करते हैं। जब हम एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं तो हम ट्राई करते हैं कि सोर्स में से बहुत सारी वेव ना निकले। बहुत सारी वेव का मतलब बहुत सारी वेवलेंथ ना निकले। There can be different type of sources. कुछ सोर्सेज ऐसे हो सकते हैं जिसमें सिंगल टाइप ऑफ वेवलेंथ निकलती है, जिसको हम बोलते हैं मोनोक्रोमैटिक लाइट। कुछ सोर्सेज ऐसे होते हैं जिसमें एक ही टाइम में बहुत तरह की वेवलेंथ निकलती है, lambda one, lambda two, lambda three. We try कि इस वाले सोर्स में से केवल मोनोक्रोमैटिक लाइट निकले। मोनोक्रोमैटिक का मतलब क्या हुआ? Single wavelength. So we try to have monochromatic wave और लाइट। अगर मोनोक्रोमैटिक लाइट आएगी तो उसके पास एक वेवलेंथ और एक ही फ्रीक्वेंसी होगी। अगर ऐसा होगा तो जितने फोटोन यहाँ से आ रहे हैं उन सबका नेचर सेम होगा, उन सबकी एनर्जी सेम होगी। तो इस एक्सपेरिमेंट में हम क्या समझने की ट्राई कर रहे हैं कि फोटोन का बिहेवियर कैसा है। मतलब इस एक्सपेरिमेंट से हम फोटोन के बिहेवियर को अंडरस्टैंड करेंगे। सपोज करो यहाँ से फोटोन आता है और इस वाले सरफेस के ऊपर गिरता है। सरफेस में एटम्स हैं, सरफेस में एटम है और एटम में आ, ये जो मैं अभी आपको दिखा रहा था न्यूक्लियस होगा, ये एटम्स हैं, ऑर्बिट्स में इलेक्ट्रॉन रोटेट कर रहे हैं इन एटम में और ये कुछ ऐसे होगा। अब पॉसिबिलिटी कुछ ऐसी है कि जो फोटोन हमने इस सरफेस पे गिराया, मे बी वो फोटोन इस वाले इलेक्ट्रॉन से टकरा जाए, मे बी इस वाले इलेक्ट्रॉन को निकाले, मे बी इसको निकाले, मतलब पॉसिबिलिटीज are so many कि कौन सा इलेक्ट्रॉन नॉकआउट होगा। तो मतलब जब ये फोटोन यहाँ से आ रहे हैं, जैसे इस सरफेस पे गिरते हैं तो फोटोन इज कैरिंग एनर्जी, कितना है, E equal to H nu के बराबर एनर्जी है। वो वाली एनर्जी इस वाले इलेक्ट्रॉन को मिलेगी और इलेक्ट्रॉन अपने, आ, अपने आप को इस वाले ऑर्बिट से उठा के हायर एनर्जी लेवल में शिफ्ट कर देगा। अगर एनर्जी मिलती है कम, मतलब इस वाले फोटोन के पास अगर कम एनर्जी है तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से उठ के नेक्स्ट ऑर्बिट में जाएगा, दोबारा से फिर वापस आ जाएगा। Case number one. So we have, we have experiment जिसमें हम लिखते हैं points, photon of energy E equal to H nu falls on atom. Understand करो, फॉल्स ऑन एटम। अभी क्या हो सकता है, जब ये फॉल करेगा तो दो बातें हमें दिखाई देंगी। There can be possibility कि इस वाले एटम पे जब फॉल करेगा तो ध्यान से देखो इलेक्ट्रॉन तो थोड़े से होंगे ना इस वाले एटम में, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन, बाकी जगह पूरी खाली होगी। जैसे मान लो इस वाले एटम में 20 इलेक्ट्रॉन है, एक बार को मान लेते हैं कि 20 इलेक्ट्रॉन है, तो 20 इलेक्ट्रॉन होने का मतलब हुआ कि इतने स्पेस में 20 है, बाकी की जगह कैसे होगी, भरी कि खाली है? वो खाली है। तो जब फोटोन इस वाले एटम पे गिरता है तो there is possibility कि इस एटम के कॉन्टैक्ट में इलेक्ट्रॉन आ जाए, सॉरी इस एटम के कॉन्टैक्ट में फोटोन आ जाए, या फिर इसको बीच में से जगह मिलेगी और ये बीच में से निकल जाएगा। तो जब ये फोटोन फॉल होते हैं, photon of energy h nu falls on atom, तो we have second point, only 1% photons, only 1% photons come in contact with electron. कितने परसेंट? 1%। मैंने 1% रफली लिख दिया, एवरेज लिख दिया, नियरली होना चाहिए क्योंकि किसी में 1% भी हो सकता है, किसी में थोड़े ज्यादा, किसी में थोड़े कम भी हो सकते हैं। लगभग 1% photon come in contact with electron, बाकी सब क्या होते हैं? बाकी सब मिस हो जाते हैं। इसका मतलब अगर हमने, अ, 100 फोटोन गिराए एक एटम के ऊपर, अगर हम 100 फोटोन गिरा रहे हैं तो only 1 photon is effective, is effective photon, क्योंकि बाकी के 99 क्या होंगे, मिस हो जाएँगे। मतलब हम लोगों ने क्या करा, इसके ऊपर 100, मान लो यहाँ से, यहाँ से निकले 100 फोटोन, 100 फोटोन इस पे गिरते हैं, बाकी के 99 मिस हो जाएँगे और वो अंदर जाके एब्जॉर्ब कहीं पे होंगे या इसमें से निकल जाएँगे या रिफ्लेक्ट हो जाएँगे, कुछ भी होगा, बट ओनली 1% इसके ऊपर अपना काम दिखाएँगे, मतलब इलेक्ट्रॉन के कॉन्टैक्ट में आएँगे। सो पहला पॉइंट समझ आ गया, photons of energy h nu fall on atom, only 1% photons come in contact with electron, मतलब 100 फोटोन में से एक फोटोन हमारे काम का होगा, बाकी सब खराब हो जाएँगे। वी हैव थर्ड पॉइंट, वो जो 1% फोटोन आते हैं ना, तो उनकी एनर्जी होगी, energy equal to h nu is given to electron. हमने क्या करा, एच न्यू एनर्जी का फोटोन फॉल हुआ और जो एच न्यू एनर्जी का फोटोन फॉल हुआ उस वो एनर्जी किसको मिल गई, इलेक्ट्रॉन को। इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, उस एनर्जी को ले लेगा। लेने के बाद फिर वो क्या करेगा, फिर वो अपने ऑर्बिट को छोड़ेगा। मान लो हमारे पास ये ऑर्बिट है, यहां पे वो इलेक्ट्रॉन था, उसने क्या करा, एनर्जी को ले लिया, ये फोटोन गिरा, इसने एनर्जी को दिया और उसके बाद वो क्या करेगा, आउटर मोस्ट, I mean यहां से एक्साइटेड स्टेट में चले जाएगा। सो यहां से इलेक्ट्रॉन उठेगा और उठने के बाद कहां चला गया, मान लो यहां तक चला गया, मान लो यहां चला गया। फिर वो यहां लगभग ten power minus eight second तक स्टे करेगा, ten power minus eight second तक स्टे करेगा।
उसके बाद दोबारा से बैक हो जाएगा, जहाँ से आया था वहीं पे दोबारा चले जाएगा। जब फोटोन इसमें गिरा था तो ऐसे वाले केस में हम बोलते हैं एब्जॉर्प्शन, और जब ये ten power minus eight second तक रुकने के बाद दोबारा वापस आएगा, इसको हम बोलते हैं एमिशन। मतलब जिस तरह का फोटोन इसने एब्जॉर्ब करा था वैसे फोटोन दोबारा से एमिट करेगा और ये जिस जगह पे था वहीं पे दोबारा से फिर आ जाएगा। जब ये दोबारा वापस आएगा तो मे बी सीधा वापस आ जाए, मे बी स्टेप्स में वापस आए, पहले यहाँ पे आए फिर यहाँ पे आए। तो ऐसे केस में जब ये एमिट, एमिट करेगा या जब ये अपनी स्टेज पे वापस आएगा तो एक से ज़्यादा फोटोन भी एमिट कर सकता है। एब्जॉर्ब तो इसने करा था एक फोटोन, इसने एक फोटोन लिया और वहां चला गया, लेकिन जब वापस आएगा तो मे बी ये सीधा वापस आ जाए और मे बी ये बाई पार्ट में वापस आए, तो उस केस में एक से ज़्यादा फोटोन भी एमिट करे जा सकते हैं। So it is about the absorption of photon. हमारे फोटोन के पास एनर्जी थी एच न्यू, उसने इलेक्ट्रॉन को देगी, इलेक्ट्रॉन यहां पे चला गया। अगर एच न्यू एनर्जी इतनी ज्यादा है कि इलेक्ट्रॉन एटम को छोड़ के चला जाए, एटम को छोड़ के चले जाए, तो ऐसे वाले एनर्जी को हम बोलेंगे आयनाइजेशन एनर्जी, क्योंकि हमारा एटम क्या हो गया, आयनाइज हो गया। सो we, we have, अभी मैंने आपको थर्ड पॉइंट बताया, now we have next point. तो हमारे पास फोटोन आ रहा है एच न्यू एनर्जी का और हमारे पास ये एटम है। सपोज करो हमारा इलेक्ट्रॉन यहां पे है, इसको टोटली बाहर निकालना है हमने, मतलब इसको बिल्कुल बाहर निकालना है, एटम से बाहर ले जाना है कि दोबारा वापस ना आ पाए। ऐसी वाली एनर्जी को बोलते हैं आयनाइजेशन एनर्जी। सपोज करो ये वाली एनर्जी है ई नॉट के equal. E naught, E naught क्या चीज है? Energy required, energy required to eject electron from atom. इसी को हम आयनाइजेशन एनर्जी भी कहते हैं और इस वाले टॉपिक में इसी का नाम होता है work function. Work function, work function का मतलब हुआ वो मिनिमम एनर्जी, वो मिनिमम एनर्जी जो रिक्वायर्ड हो, I am talking about minimum energy, वो मिनिमम एनर्जी जो रिक्वायर्ड हो इलेक्ट्रॉन को यहां से नॉकआउट करने के लिए और बाहर निकालने के लिए। ये कौन सा इलेक्ट्रॉन है? एटम का एटम है, एटम का इलेक्ट्रॉन है। तो, आ, ये हमने बाहर निकालना है और इसको निकालने के लिए चाहिए हमें ई नॉट के बराबर एनर्जी, और ऐसी वाली एनर्जी को हम बोल रहे हैं वर्क फंक्शन। आ, हम बात कर रहे थे थर्ड पॉइंट की, now we have fourth point. अगर एच न्यू छोटा होगा ई नॉट से, मतलब जो हमारे पास फोटोन आ रहा है उसकी एनर्जी एच, एच न्यू और ई नॉट कौन सी एनर्जी है जो हमें एनर्जी रिक्वायर्ड है इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए। अगर ये छोटा होगा इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ इलेक्ट्रॉन बाहर निकलेगा, पूरी तरह से बाहर नहीं निकलेगा, कहीं बीच तक जाएगा और थोड़ी देर के बाद फिर से लौट के आ जाएगा। ऐसे वाले केस में हम बोलेंगे it is not the photo electric effect. जिस चीज को हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट नाम दिया वो ये नहीं है। उसका कारण है, आ, हमारे पास फोटोन की एनर्जी एच न्यू है और ये ई नॉट है। यहां से इलेक्ट्रॉन निकलेगा, कहीं मिडवे जाएगा और वापस लौट के आएगा। हमारे एक्सपेरिमेंट में उसका ऑब्जर्वेशन नहीं दिखाई देगा। हमारा एक्सपेरिमेंट दिख रहा है आपको, हमारे एक्सपेरिमेंट में क्या हो रहा है, फोटोन आ रहे हैं, इस पे गिर रहे हैं और इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होके बाहर जा रहे हैं। इजेक्ट होके बाहर जाएंगे, हमने सर्किट कंप्लीट कर दिया, यहाँ पे डिफ्लेक्शन होगा, कुछ हमें दिखाई देगा, हमें लगेगा जैसे करंट का फ्लो हो रहा है। ये कब दिखाई देगा? ये हमें तब दिखेगा जब इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे, तभी हमें लगेगा फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हुआ है। फोटोन की वजह से इलेक्ट्रॉन का निकलना is called photo electric effect. और यहां पे हम लोगों ने क्या करा, यहां पे जो फोटोन की एनर्जी है वो कम है ई नॉट से। ऐसे वाले केस में इलेक्ट्रॉन बाहर नहीं आते हैं। We have fifth point and that fifth point is कि अगर ई नॉट एच न्यू के इक्वल होगा, इसका मतलब हुआ electrons, electrons come out with zero kinetic energy. ये अब काइनेटिक एनर्जी कहां से आ गई है? हमारे पास फोटोन गिर रहे थे एच न्यू, अ, एनर्जी के और हमें बाहर निकालने में चाहिए ई नॉट एनर्जी और दोनों की वैल्यू है इक्वल। इसका मतलब फोटोन के पास जितनी भी एनर्जी होगी वो सारी की सारी एनर्जी इलेक्ट्रॉन को देगा और इलेक्ट्रॉन निकल के जस्ट बाहर तक आएगा। जस्ट बाहर तक आएगा तो बस जस्ट किसी तरह से आ पाएगा, उसके पास कोई वेलोसिटी, कोई मोशन, कोई काइनेटिक एनर्जी नहीं होगी। वी हैव सिक्स पॉइंट, अगर ई नॉट की वैल्यू एच न्यू से कम है, इसका मतलब हमारे पास जो फोटोन आया उसके पास एनर्जी ज्यादा थी और निकालने के लिए हमें एनर्जी कम चाहिए। तो आप ऐसे अंडरस्टैंड करो कि हमारे पास, अ, एक इलेक्ट्रॉन यहां पे, एंड सपोज करो हमने इसको नॉकआउट करके बाहर निकालना है। बाहर निकालने में हमें एनर्जी चाहिए ई नॉट और हमारे पास जो फोटोन गिर रहा था, फोटोन ऐसे गिर रहा था, उसकी एनर्जी थी एच न्यू। तो हमारे फोटोन की एनर्जी थी एच न्यू और हमें इसको बाहर निकालने में चाहिए ई नॉट। तो जब फोटोन, जब इलेक्ट्रॉन यहां पे आएगा तो इसके पास एनर्जी होगी already, this electron it has energy equal to H nu minus E naught. ऐसा हम लोगों ने क्यों बोला? क्योंकि हमारे फोटोन के पास एनर्जी थी एच न्यू, वो सारी की सारी एनर्जी मिल गई इलेक्ट्रॉन को, क्योंकि फोटोन इलेक्ट्रॉन पे गिरते साथ खत्म हो जाता है हमेशा के लिए और उसकी पूरी एनर्जी एब्जॉर्ब हो जाती है इलेक्ट्रॉन में। तो फोटोन के पास एनर्जी थी एच न्यू, वो मिल गई इलेक्ट्रॉन को, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन बाहर निकल रहा था तो उसकी एनर्जी का लॉस हो गया कितना, ई नॉट के बराबर। सो हमारे पास ये एनर्जी है और ये किस फॉर्म में पाई जाती है? ये पाई जाती है काइनेटिक एनर्जी के फॉर्म में, क्योंकि इलेक्ट्रॉन यहाँ पर रुका नहीं होगा बट किसी वेलोसिटी से रन कर रहा होगा। तो ऐसे केस में जिस सिक्स्थ केस की हम बात कर रहे हैं, ऐसे वाले केस में हम बोल सकते हैं कि that, uh, that H nu Minus E naught is kinetic energy of electron and that equal to half m into v square, हम ऐसे बोल सकते हैं। परफेक्ट है। तो हम लोग, अ, देख रहे हैं अलग-अलग स्टेजेस कि फोटोन कैसे बिहेव करता है और इलेक्ट्रॉन का क्या नेचर होता है। So let us move to experiment again. ये हमारा एक्सपेरिमेंट है। हमारे पास एक फोटोन आया एंड सपोज करो फोटोन की एनर्जी वर्क फंक्शन से ज्यादा है। वर्क फंक्शन का मतलब अभी मैंने क्या समझाया, वर्क फंक्शन का मतलब समझाया कि इसके अंदर से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए कितनी मिनिमम एनर्जी चाहिए, उसको हम बोलते हैं वर्क फंक्शन। तो अगर आने वाले फोटोन की एनर्जी वर्क फंक्शन से ज्यादा है तो जो इलेक्ट्रॉन निकलता है वो किसी काइनेटिक एनर्जी के साथ निकलता है। परफेक्ट है। और उस काइनेटिक एनर्जी को अभी हमने कैलकुलेट करके देखा। तो सपोज करो ये वाले इलेक्ट्रॉन निकल रहे हैं। अब हमने क्या करा, ये कैथोड एनोड है और हमने इनके ऊपर एक बैटरी लगा रखी है। और देखो बैटरी कैसे लगाई है, ये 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 ध्यान से देखो, ये देख पा रहे हैं आप ये, और हमें यहाँ से दिख रहा है ये कौन सा साइड है, ये पॉजिटिव साइड है। इसका मतलब इस पे हमने पॉजिटिव लगा दिया और इस पे हम लोगों ने नेगेटिव लगा दिया। परफेक्ट हो गया। और इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है हमने एक पोटेंशियल डिफरेंसेस को दिया हुआ है। तो ये वाला साइड पॉजिटिव पोटेंशियल है और ये वाला साइड है नेगेटिव पोटेंशियल। इसका मतलब हुआ हम जब इस की को बंद करेंगे, अभी एक्सपेरिमेंट बंद पड़ा हुआ है, जैसे हमने की को बंद करा एक्सपेरिमेंट स्टार्ट हो जाएगा। और ऐसे करके फिर हम इस वाले की को भी बंद करेंगे, इसको बंद करेंगे तो सर्किट कंप्लीट होगा और ये आ जाएगा नेगेटिव पोटेंशियल पे और ये आ जाएगा पॉजिटिव पोटेंशियल पे। यहाँ से निकलेंगे इलेक्ट्रॉन। अब सिंस ये नेगेटिव पोटेंशियल पे है और ये प्लस पोटेंशियल पे है तो यहाँ पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगी और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। ये है इलेक्ट्रिक फील्ड। तो इलेक्ट्रॉन्स जब बाहर निकलेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड से ऑपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगेगा और वो तेजी से भागेंगे और इस वाले प्लेट पे पहुँच जाएँगे। जैसे वो इस प्लेट पे पहुँचेंगे यहाँ पे इलेक्ट्रॉन रन कर रहे होंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन अट्रैक्टेड होंगे पॉजिटिव प्लेट की तरफ, इलेक्ट्रॉन इधर से भाग रहे होंगे, ऐसे ऐसे करके ऐसे भागेंगे और ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा इस तरह से। या हम ऐसे बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन यहाँ से रन कर रहे हैं, या हम उल्टा बोल सकते हैं करंट यहाँ से रन कर रहा है, क्योंकि करंट का डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन के मोशन के डायरेक्शन के ऑपोजिट कंसीडर होता है। परफेक्ट हो गया। अलग-अलग बातें आती हैं अब यहाँ पे। अगर हम यहाँ पे कोई पोटेंशियल अप्लाई नहीं करते, let's say we have applied zero potential, अगर हम जीरो पोटेंशियल अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं होगा। तो इस वाले प्लेट तक इलेक्ट्रॉन पहुँच तो सकते हैं, कौन से इलेक्ट्रॉन पहुँचेंगे, जिनकी काइनेटिक एनर्जी काफी ज्यादा होगी, वो यहाँ तक पहुँच जाएँगे, लेकिन वो सर्किट में रन नहीं करेंगे, क्योंकि सर्किट में रनिंग के लिए रिक्वायर्ड चीज क्या है, सर्किट में रनिंग के लिए रिक्वायर्ड चीज है पोटेंशियल डिफरेंस, क्योंकि तुमने पोटेंशियल डिफरेंस नहीं लगाया। अगर बहुत ज्यादा काइनेटिक एनर्जी के इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँच के थोड़े बहुत रन भी हो गए तो यहाँ पे डिफ्लेक्शन आएगा बहुत नेग्लिजिबल, मतलब current would be nearly zero, हमें बहुत बहुत कम करंट मिलेगा अगर हम यहाँ पे जीरो पोटेंशियल अप्लाई करके रखते हैं। हाँ, लेकिन कुछ बार क्या होता है, कई केसेस में यहाँ से फोटोन काफ़ी ज़्यादा एनर्जी के आते हैं, वो इतनी ज़्यादा एनर्जी के आते हैं कि यहाँ से निकलने पे इलेक्ट्रॉन्स काफ़ी ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी गेन कर लेते हैं। उस गेनिंग की वजह से वो यहाँ तक भागते हैं और इस वाली प्लेट के अंदर एंटर कर जाते हैं, और फिर एंटर करने के बाद आने वाले इलेक्ट्रॉन यहाँ पे इकट्ठे होते रहते हैं, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन यहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं। तो जो इलेक्ट्रॉन अंदर एंटर कर गए उन पे रिपल्शन लगता है और वो चलना शुरू हो जाते हैं। और ऑल्दो हमने यहाँ ज़ीरो पोटेंशियल लगाया हुआ है, उसके बाद भी हमें सर्किट में कुछ ना कुछ करंट दिखाई देता है। हाँ, लेकिन अगर हम इस वाले पोटेंशियल डिफरेंस को बढ़ाते चले जाते हैं तो करंट की वैल्यू बढ़ती चली जाती है और कुछ देर के बाद वो सैचुरेटेड हो जाता है। अगर हम इस वाले, अ, करंट वर्सेस पोटेंशियल में ग्राफ प्लॉट करते हैं तो वो कुछ ऐसे आता है। ये है potential V, I am talking about this potential, इसको हम यहाँ भी वी लिख देते हैं और इसमें करंट होगा आई, उस आई को हम लोग यहाँ लिख देते हैं। इमेजिन करो कि हमारे पास इस वाले केस में एच न्यू ई नॉट से ज़्यादा है। ई नॉट मतलब क्या बोला था हम लोगों ने, वर्क फंक्शन से ज़्यादा है। तो इलेक्ट्रॉन जब बाहर निकलेंगे तो वो जीरो काइनेटिक एनर्जी से बाहर नहीं निकलेंगे, they will have some energy. तो हमने इमेजिन करो यहाँ पे कोई पोटेंशियल नहीं है, सर्किट कंप्लीट है लेकिन कोई पोटेंशियल नहीं है, मतलब पोटेंशियल is zero. लेकिन काइनेटिक इलेक्ट्रॉन निकलेंगे काइनेटिक एनर्जी से तो हमें कुछ ना कुछ करंट मिलेगा। तो when potential is zero we have some current, इतना करंट मिलेगा। करंट कम मिल रहा है, इलेक्ट्रॉन ज्यादा निकलेंगे, करंट कम मिलेगा, तो यहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स का क्लाउड बनता जाएगा, इकट्ठे होते जाएंगे। इकट्ठा होने की वजह से इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो में डिफिकल्टी आएगी। अगर हम इस वोल्टेज को बढ़ाना शुरू करें तो करंट बढ़ना शुरू होगा, हम वोल्टेज और बढ़ाएंगे करंट और बढ़ेगा, कुछ देर के बाद हम वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे करंट कांस्टेंट हो जाएगा। उसका कारण, उसका कारण यह है कि मान लो इसमें से पर सेकेंड हंड्रेड इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, तो पोटेंशियल बढ़ाएंगे तो वो पहले हंड्रेड आ रहे थे लेकिन इस पे एंटर हंड्रेड नहीं कर रहे थे। कुछ टाइम आएगा जब जितने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे उतने इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पहुंचना शुरू हो जाएंगे, करंट हो जाएगा सैचुरेटेड या कांस्टेंट। तो अगर हम इसके बाद ग्राफ प्लॉट करते हैं तो ग्राफ कुछ ऐसे आता है। ये ग्राफ क्या शो कर रहा है कि करंट कैसा हो गया आप कांस्टेंट। आप पोटेंशियल कितना भी बढ़ाएं लेकिन करंट को करंट, अ, और बढ़ने वाला नहीं है। So this is the current versus graph in photo electric effect. एक और चीज है, अगर हम चाहते हैं कि ये वाला करंट जीरो हो जाए, देखो अभी जीरो नहीं है, कुछ है, although potential is zero but we have some current. हम चाहते हैं कि करंट जीरो हो जाए तो क्या करेंगे, ये जो बैटरी हमें दिखाई दे रही है इसकी पोलैरिटी को रिवर्स कर देंगे। मतलब ये जो बैटरी हमें जैसे दिख रही है ना कि यहाँ पे प्लस कनेक्टेड है, यहाँ पे प्लस है और यहाँ माइनस है, अगर हम इसकी पोलैरिटी को उल्टा कर दें, यहाँ पे माइनस और यहाँ पे प्लस कर देंगे तो क्या होगा, अभी इलेक्ट्रिक फील्ड इधर है, फिर इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगी ऑपोजिट डायरेक्शन में, मतलब फिर इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी कुछ ऐसे।
अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आएगी तो इन वाले इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स कहाँ लगेगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो जिन इलेक्ट्रॉन्स के पास काइनेटिक एनर्जी भी होगी वो यहाँ पे काफ़ी तेजी से भागेंगे, लेकिन रिटार्डेशन लगेगा क्योंकि फोर्स लग रहा है ऑपोजिट डायरेक्शन में, वो यहाँ से चलते चलते यहाँ पे रुक जाएँगे। तो अगर यहाँ पे रुक गए तो करंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। इसका मतलब अगर हम चाहते हैं कि इन इलेक्ट्रॉन्स का की वजह से करंट जीरो आए तो हमें पोटेंशियल लगाना पड़ेगा उल्टा। उल्टे वाले को बोलते हैं हम रिवर्स पोटेंशियल। तो रिवर्स पोटेंशियल को दिखाने के लिए हम लोग यहाँ पे, अ, शो कर रहे हैं इस वाले ग्राफ में कि अगर हम नेगेटिव पोटेंशियल, इसके पीछे आएगा नेगेटिव, अगर हम नेगेटिव पोटेंशियल लगाते हैं तो ये करंट क्या हो जाता है, जीरो। तो अगर तुम ग्राफ को पीछे को दिखाओ तो हमें दिखाई देगा कि ये जीरो हो गया। और आपको एक चीज़ दिख रही होगी, ये वाला पोटेंशियल, इसको हम लोग नाम दे देते हैं V naught. V naught same direction में लग रहा है कि ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है? एक्चुअली हमने लगाया ऑपोजिट डायरेक्शन में, लेकिन इतना पोटेंशियल लगाने से करंट हो गया जीरो, तो we not का नाम होता है stopping potential. This is called stopping potential. मतलब इतना पोटेंशियल लगाने के बाद हमें क्या मिला, हमारा करंट हो गया zero. So this is basically stopping potential. तो कोई आपसे पूछे कि स्टॉपिंग पोटेंशियल की डेफिनेशन बताओ, तो stopping potential is that potential at which current becomes zero. मतलब एक ऐसा पोटेंशियल जिसपे करंट की वैल्यू जीरो हो जाती है फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन में, ऐसे वाले पोटेंशियल को हम बोलते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। और वो कैसा होता है, वो ऑपोजिट पोलैरिटी का होता है, नेगेटिव वैल्यू आती है, ऐसे हम शो कर रहे होते हैं। तो ये हमें एक ग्राफ मिल गया। तो एक और चीज हमें दिख रही होती है कि सपोज करो, uh, yes this we have already got, suppose करो कि हमारे पास फोटोन आ रहे हैं, uh, हमारे पास फोटोन आ रहे हैं और फोटोन की जो फ्रीक्वेंसी है वो न्यू है, तो इसकी जो एनर्जी होगी वो एच न्यू होगी। फोटोन गिरेगा एटम के ऊपर और एटम से जब इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो एनर्जी का लॉस हो जाएगा। अभी तक हम बोल रहे थे जिसको ई नॉट ना, ई नॉट को अब हम डब्ल्यू बोलेंगे क्योंकि हर जगह हम लोग डब्ल्यू से डिफाइन करते हैं। डब्ल्यू का मतलब होगा वर्क फंक्शन। आपको याद होगा वर्क फंक्शन क्या होता है, ये वर्क फंक्शन है। सपोज करो हमारे पास एक फोटोन गिर रहा है एच न्यू एनर्जी का, तो जब एच न्यू एनर्जी का फोटोन गिरेगा उसका वर्क फंक्शन हो जाएगा डब्ल्यू, तो हमारे पास इलेक्ट्रॉन की बचेगी काइनेटिक एनर्जी और वो होगी इतने के equal. So H nu minus W equal to kinetic energy. इस वाली काइनेटिक एनर्जी को हमने रोकना है, मतलब आप ऐसे देख सकते हैं कि हमारे पास ये ट्यूब है, we have tube ये ट्यूब है, रफ स्केच बनाते हैं हम लोग, और ये विंडो है, क्वार्ट्ज विंडो, और यहाँ से फोटोन आ रहे हैं और फोटोन इस वाली प्लेट पे फॉल हो रहे हैं। तो जब फोटोन इस पे फॉल होंगे तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकलेंगे और यहाँ तक पहुँचना है उन्होंने। तो हमारे पास जो आने वाला फोटोन है उसकी एनर्जी है एच न्यू, इसमें से लॉस हो गया कितने का, डब्ल्यू का, और बाकी क्या बच गया, काइनेटिक एनर्जी। हम चाहते हैं कि ये वाली काइनेटिक एनर्जी को हम जीरो कर दें, तो हमें क्या करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। वर्क कैसे करेंगे, तुम यहाँ पे पोटेंशियल अप्लाई करोगे ऑपोजिट पोलैरिटी का। मैं आपको बता रहा था अभी पीछे, ऐसा वाला पोटेंशियल हमने अप्लाई कर दिया। तो अपोजिट पोलैरिटी का मतलब हुआ कि यहाँ पे, अ, इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाएगी, ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आ जाएगी। तो हमारे पास जो भी इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकला तो इसके पास काइनेटिक एनर्जी थी, मतलब, अ, electron has kinetic energy equal to, uh, H nu minus W. Perfect हो गया। और हम क्या चाहते हैं कि करंट हो जाए जीरो, क्योंकि हम स्टॉपिंग पोटेंशियल पढ़ रहे हैं ना, हम चाह रहे हैं कि करंट यहाँ जाते जाते जीरो हो जाए। तो करंट जीरो जाने का मतलब हुआ यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो जब हम यहाँ से लेके यहाँ तक जा रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन पे फोर्स कहाँ पे लगेगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे है, इस पे फोर्स लगेगा बैक डायरेक्शन में, और डिस्प्लेसमेंट कहाँ पे हो रहा है, राइट डायरेक्शन में। तो बेसिकली अगर कोई हमसे पूछे कि वर्क कितना आएगा, वर्क ऑन इलेक्ट्रॉन कितना आएगा इस वाले केस में, तो आंसर आएगा एफ इंटू, इसको हम लोग लेंथ एल मान लेते हैं, एफ इंटू एल, वो भी आएगा माइनस टाइम्स। माइनस टाइम्स क्यों बोल रहे हैं हम लोग, क्योंकि फोर्स लग रहा है लेफ्ट डायरेक्शन में और डिस्प्लेसमेंट हो रहा है राइट डायरेक्शन में, तो इतना वर्क आएगा किस पे, इलेक्ट्रॉन के ऊपर। And this is equal to minus times E E into L. E E का मतलब हुआ जो इलेक्ट्रॉन होगा, अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई के बराबर होगी तो इस पे फोर्स लगेगा ई ई के बराबर मल्टीप्लाइड बाय एल। अच्छा, what is electric field into length? Electric field into length होगा इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, उसको हम क्या बोल सकते हैं, माइनस ई वी। वी का मतलब क्या आ गया, पोटेंशियल डिफरेंस, और वो कौन सा पोटेंशियल डिफरेंस है, वो ये है जो हमने अप्लाई करा है विद ऑपोजिट पोलैरिटी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस ई इंटू we, हम लोग देख रहे हैं नेगेटिव लिखा हुआ है, बट एक्चुअली जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो खुद भी नेगेटिव होगा। नेगेटिव कैसे होगा, हम लोग यहाँ से चल रहे थे और यहाँ पे पहुँचते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस किसको बोलते हैं, हम लोग पहले यहाँ पे थे, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे था, इसको बोलेंगे इनिशियल, इसको बोलेंगे फाइनल। पोटेंशियल डिफरेंस ऑलवेज क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल, और फाइनल साइड कैसा पोटेंशियल है, नेगेटिव पोटेंशियल है। इसका मतलब अगर हम बा-, इसकी बात करें तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं E times minus V. Basically ये नेगेटिव पोटेंशियल डिफरेंस होगा, इसको हम लोगों ने माइनस भी बोल दिया और इसी को हम लिख देते हैं E into delta V. Delta V का मतलब क्या हुआ, पोटेंशियल डिफरेंस, और पोटेंशियल डिफरेंस केस में कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। परफेक्ट है। सो इसको हमने इस फॉर्म में लिख दिया। Now this H nu minus W is equal to E delta V. So we have got relation this H nu minus W equal to delta V. और अगर हम इसका पोटेंशियल डिफरेंस के साथ में, पोटेंशियल डिफरेंस के साथ अगर हम फ्रीक्वेंसी का रिलेशन देखते हैं तो कुछ इस तरह का आ रहा है। अगर हम यहाँ पे ग्राफ प्लॉट करें, कोई आपसे बोले कि पोटेंशियल डिफरेंस वर्सेस, uh, फ्रीक्वेंसी में ग्राफ प्लॉट करो, हम वो भी कर सकते हैं, स्ट्रेट लाइन ग्राफ आएगा। लेकिन अभी हम प्लॉट कर रहे थे ग्राफ करंट वर्सेस पोटेंशियल का, तो पोटेंशियल वर्सेस करंट में हमारे पास ग्राफ आ रहा था कुछ ऐसे, और इसको हमने बोला हुआ था stopping potential, this was stopping potential V naught. लेकिन अभी क्या है, स्टॉपिंग पोटेंशियल हर केस में, आ, इसको अगर हम प्रॉपर बनाएँ तो ये सैचुरेटेड हो जाएगा, परफेक्ट हो गया। अगर हम स्टॉपिंग पोटेंशियल को देखें तो न्यू, आ, we not आ रहा है, but V naught actually V naught का मतलब क्या था, वो पोटेंशियल डिफरेंस जो हम अप्लाई कर रहे थे फ्रीक्वेंसी के लिए वो we not के इक्वल आ रहा है, but this potential difference will be different for different frequency photons. तो हमारे पास रिलेशन आ गया, आ, फ्रीक्वेंसी वर्सेस पोटेंशियल डिफरेंस में। कौन सा वाला पोटेंशियल डिफरेंस है, ये वो है जो हम लोगों ने, आ, अप्लाई करा हुआ है, उसके बीच में हमारे पास एक रिलेशन आ गया। तो अगर हम, आ, ग्राफ प्लॉट करें तो हम लोग देख सकते हैं कि let us say we have this potential, uh, imagine करते हैं हमारे पास, आ, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी और यहाँ पे वो पोटेंशियल डिफरेंस है हम जिसकी बात कर रहे हैं। तो अगर हम इस ग्राफ को प्लॉट करें तो हम लोग कह सकते हैं delta V equal to H nu minus W. ये बिल्कुल ऐसे आ गया जैसे y equal to, uh, M x minus C, ये इसके हिसाब से आ जाता है। तो अगर हम इसमें ग्राफ प्लॉट कर रहे होते हैं तो हमें दिखाई देगा कि like, uh, it is, uh, this graph, जहां पे, uh, m को हम बोलते थे स्लोप, ये स्लोप होगा, और स्लोप यहाँ पे क्या होगा, h है, और h एक यूनिवर्सल कांस्टेंट है, इसका मतलब हर केस में जो ग्राफ आएगा उसका स्लोप कैसा होगा, स्लोप सेम होगा। तो अगर हम इस, इस एंगल को बोलते हैं थीटा, let us assume कि ये थीटा के बराबर होगा, तो एक्चुअली जो टेन थीटा आएगा वो हमेशा एच आएगा, ऑलवेज बोल रहा हूं मैं क्योंकि ये यूनिवर्सल कांस्टेंट है। एक्स का मतलब हुआ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का मतलब हुआ यहाँ पे कि फ्रीक्वेंसी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है, तो अगर फ्रीक्वेंसी की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट होगी तो फिर, अ, इसकी वैल्यू भी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है। जहाँ पे डब्ल्यू है वर्क फंक्शन, इसकी वैल्यू भी हमें नहीं मालूम कि क्या आएगी। तो I mean हमारे पास ये रिलेशन आ जाता है जहाँ पे ये इसको हम बोलते हैं इंटरसेप्ट, इसको हम इंटरसेप्ट बोलते हैं, और ये बेसिकली होता है इसके बराबर, ये W के बराबर वैल्यू है, और हमारे पास इस फॉर्म में ग्राफ निकल के आता है। सो, अभी हम पढ़ रहे थे किसके बारे में, we were studying about कि पोटेंशियल डिफरेंस और फ्रीक्वेंसी में कैसा रिलेशन आएगा। सो, ये हमारे पास आ गया। ये वाला ग्राफ किस, किसके बीच में था, करंट और पोटेंशियल डिफरेंस के बीच में। अभी हम क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम इनमें वेरिएशन देखेंगे। अभी हम सिंगल, अ, फोटोन की बात कर रहे थे, अब हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे कि हम अलग-अलग तरह के फोटोन फॉल कराएं, मतलब एक साथ हम तीन अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के फोटोन गिरा रहे हैं तो उनमें कैसा रिलेशन आएगा, and we'll have this kind of आपस का कंपैरिजन, फिर हमें समझ में आएगा Photo Electric Effect के बारे में दी, दी फैक्ट कि अलग-अलग फोटोन कैसे बिहेव करते हैं। आज के लेक्चर के लिए इतना, तो नेक्स्ट लेक्चर में हम बाकी का पढ़ेंगे। Thank you so much बेटा, बाय बाय।